इसे लेट्स अंडरस्टान्ट टाइप कंपैटिबिलिटि ओक और टाइप कास्टिंग आपको समझ में आता है तो हैशंग इस पर स्ट्रीम ये ये यूजिंग नेमस पे रिए ये यूज करते हैं कि हमें सी आउट को यूज करना है तो हम सीखेंगे जब हम manipulator सीख देना तब हम सीखेंगे इसका use क्या है तो इसके बाद हमने एक main method declare किया main function defined किया है main और वो एक integer है इसका data type क्या integer है integer है इसलिए वो एक return करेगा क्या return करेगा integer value return करेगा 0 is an integer value ओक यह basic structure है ओक यह हर जगा आपको use करना है अभी ठीक है now अभी हम सीख रहे implicit tap casting implicit tap casting में क्या करना है एक lower level data type को आपको higher level data type में convert करना है यहाँ पर data loss नहीं होता ठीक देखते i and t a कर देंगे और a हम में value हम store कर रहे है 10 okay 10 करते ठीक है फिर this is the lower level data अभी को इससे उपर higher level data हम लेंगे double okay d o u b a double b लेंगे और इसमें हमें value store नहीं करनी हमें implicit करना है तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे a लिखेंगे कि हम a को integer को convert करें double में b तो understand this is a basic concept अभी इसको बस हम print करना है रहे तो c out कर लेंगे c out a यहाँ पर हम handle यूज़ करते नेक्स लें प्राउट पुडाना चाहिए so handle next वापस हमने किया c out किया b को okay इतना बस बस इसको print करते तो दोनों के value आएगी 10 and 10 ओके थोड़ा सा time लेख 10 10 आ गया तीकि अभी इसकी हमें पता नहीं चल रहा है कि इसके id क्या है तो इसके id कैसे देखेंगे देखो see out मतलब कौन से type का हो कैसे देखेंगे so see out क्या देखेंगे type typ type id id और bracket में आपको okay round braces में आपको जिसकी type id देखने वह लिखने का मझे एका type id देखना है a dot करने का फिर इसका भी जो भी name है वह आ जाएगा okay name लिखने का name method और name function यूज़ करो ओके और यहां पर मैं एंडल यूज़ कर रहा हो ठीक है एंडल ओके same see out see out type id यूज़ कुरूंगा मैं मुझे अब बी के देखनी है b और इसका मुझे नेम चाहिए name n a m e name okay and I will just run this code okay तो देखो a a तो यह आप अपनो okay so type id okay just run तो देखो 10 10 यहां पर प्रेंट होगा यहां पर आउगा i print होगा यहां पर d print होगा okay यहां पर मैं एंडल यूज़ करता हूंगा okay I will use एंडल and I will just run the code okay 10 10 और जो a में value कौन से storey integer value storey और b में क्या storey double storey do you get this okay यहां पर data loss नहीं हो रहा है 10 10 आ रहा है अभी हमें करते है explicit type casting okay देखो explicit type casting कैसे करेंगा हम हम एक higher level data लेंगे double okay double a is equal to और हम लेंगे 10.6 okay अभी हम लेंगे integer मुझे b okay मुझे double से integer में convert करना है so integer b तो हम इसको कैसे करेंगे देखो अभी कि हमें explicit करना है तो manually करना पड़ता है तो manually मुझे कि क्या convert करना ए को b में convert करना तो a लिखने का ठीकिए और किसमे convert करना है मुझे integer में convert करना है तो ints के अंदर आपको लिखना है integer a और बस A को प्रिंट कर लो और B को प्रिंट कर लो कि टाइप देखने के ज्यूरूत नहीं अभी ड्रेक लिए अपको पता जड़ जाएगा ठीक है देखो वाट प्रब्लम ओके यहां पर कोलन रहेगा है ओके अब रॉन जस्ट देखो C, Double 10.0, 10.6 और इस 10.0 को मैंने B , 10.6 and 20.8 is a Double Value and 10 is a Integer Value देखो यहां पर नाल्स हो रहा है 0.6 का डेटा अलस हो रहा हूँंड जब नाल्स हो रहा है जब आम है बार इंटीजर में Convert कर रहा है झाल झाल